वहाँ की जो लखनऊ की तहजीब है, वहाँ का जो अंदाज़ है, उसे तो आपने किताबों में पिरो दिया, लेकिन आप एक जाने माने दास्तान गो भी हैं, इस सफ़र पर कैसे चल पड़े?
जी। आ, इस सफ़र पे ऐसे चले कि हमारे दोस्त अंकित चड्ढा, आप में से सारे लोग तकरीबन उनसे वाकिफ़ होंगे। हम तो दास्तान क्या सुनाते हैं, हम तो असल में एक कोशिश करते हैं कि जो अंकित, अंकित ने जो जादू किया अपनी ज़िंदगी में, उसकी याद लोगों को आती रहे। हम तो हमेशा कहते हैं कि अगर हम ख़राब दास्तान भी सुनाएंगे तो अंकित को लोग याद करेंगे कि अंकित अच्छी दास्तान सुनाता था। तो अंकित चड्ढा हमारे दोस्त थे बहुत अजीज़, वो हमको हाथ पकड़ के दास्तान गोई में ले आए, तो इस तरह से दास्तान गोई में आ गए।
लेकिन महमूद फारूकी साहब का तो जिक्र आप करेंगे।
जी जी उस्ताद हैं वो, उनसे सीखा हमने। अब अंकित ही उनके पास ले गए और उनका तो बड़ा काम है, रिवाइवल उन्हीं ने किया दास्तान गोई का सबसे पहले, तो उनसे सीखा और फिर अब ये सफ़र जारी है। तो एक दो दोनों तरह की चीज़ें हैं, दास्तान गोई का भी एक काम है और दूसरा एक काम है लखनऊ के उन किस्सों को, ख़ास तौर पर अवामी किस्से। इस किताब का इसमें जो एक
एक बार एक बार सभी को दिखा दीजिए तो किताब की शक्ल कैसी है, सूरत कैसी।
जी ये किस्सा किस्सा लखनऊ, और इसके नीचे लिखा है लखनऊ के अवामी किस्से। तो ये अवामी किस्से यही हैं कि आम तौर पर लखनऊ की जब बात होती है तो नवाबी किस्सों की बात चलती है, वही नवाबी जो चीज़ें हैं उनकी बात चलती है। तो इस किताब में नवाबों के किस्से नहीं हैं, इसमें लखनऊ के अवाम के यानी आम लोगों के किस्से हैं। वो रिक्शे वालों के, सब्ज़ी वालों के, कबाब वालों के, भांड के, म्यूजिशियंस के, शायरों के, इन लोगों के किस्से हैं। तो ये किताब इस तरीके से काम है। तो एक कोशिश है कि लखनऊ के उन किस्सों को संजो लिया जाए जो कि अब शायद फना हो रहे हैं या फरामोश हो रहे हैं लोगों के जहन से, तो एक कोशिश है।
तो हिमांशु जी बताइए कि काफ़ी कुछ तो थिएट्रिक्स भी इन्वॉल्व होती है जब आप दास्तान गोई करते हैं, वो फ़न कहाँ से सीखा?
जी जी वो फ़न अंकित नहीं सिखाया, मतलब थिएट्रिक्स का तो क्योंकि हमें तो उतना तजुर्बा भी नहीं था। हमने तो अंकित से, बुनियादी सवाल मेरा अंकित से यही था कि भाई ये तो इसमें एक जौहर चाहिए होता है ड्रामाइयत का, वो कहाँ से होगा? तो अंकित ने कहा हम सिखाएंगे, और फिर अंकित जब तक रहे तब तक उन्होंने सिखाया। फिर कुछ हमने भी अपने हुनर से हासिल किया। लेकिन मेरा ज़ोर दास्तान को असल में दो तरीके से, अगर हम रिवायती तौर पर भी देखें तो दो तरीके से की जाती थी। एक जिसमें ड्रामाइयत का उंसुर ज़्यादा होते थे और एक जिसमें हाँ
इनके इनके तलफ़्फ़ुज़ सारे ध्यान में रखिएगा, बहुत ही एकदम नुक्ता एकदम बारीकी से लग रहा है।
हाँ और एक और एक जिसमें एक अंदाज़ होता था जिसमें सुनाने पर जोर दिया जाता था। तो मेरा तरीक़ा कार जो है वो मेरी चूँकि एक सीमा है उस उस ड्रामाइयत को पेश करने की, इसलिए उस पर सुनाने पर ज़्यादा जोर है। और अब तो ठीक ठाक, अब जब लोग आकर कहते हैं कि हाँ कुछ उन्हें अच्छा लगा तो हमें लगता है भाई सही राह पर है, तो अभी तक तो ये राह ऐसी ही चल रही है।
तो जब आप कोई भी दास्तान गोई कहते हैं या फिर आप लिखते हैं तो कलाकार की फ़िक्र उसमें झलकती है, आपकी क्या फ़िक्र है?
बिल्कुल फ़िक्र झलकती है। और इस किताब में भी शुरू से आखिर तक जो किस्से हैं और जो हम दास्तानें भी सुनाते हैं उनमें वो फ़िक्र है। तो मेरी फ़िक्र क्या है? मेरी फ़िक्र वो है कि लखनऊ का जो तसव्वुर है हमारे जहन में, या जैसा हमने लखनऊ, असल में शहर है क्या? शहर शहर, एक तो शहर वो है जिसमें हम रहते हैं, एक शहर वो है जो हम में रहता है, जो हमारे जहन में रहता है। तो हमारे लिए लखनऊ का जो तसव्वुर है वो यही है कि भाई एक ऐसा शहर जिसमें एक एक ऐसा माशरा था जिसमें मेल मिलाप था, जिसमें लोग एक दूसरे के करीब थे, जिसमें तहज़ीब थी, जिसमें अखलाक था, जिसमें रवादारी थी, जिसमें मोहब्बत थी और जिसमें मजहबी तास्सुब नहीं था, जिसमें फ़िरक़ों का, तबके का, रंग का, रूप का कोई विभेद, कोई तफरीक नहीं थी। तो एक ऐसा लखनऊ था और हमें लगता है कि आज के दौर में इन किस्सों की ज़रूरत क्या है दरअसल। ये किस्से, इसमें कुछ भी नया नहीं है। जिन्होंने लखनऊ के बारे में किताबें पढ़ी हैं, नागर जी को पढ़ा है, जिन्होंने योगेश प्रवीण को पढ़ा है, जिन्होंने रोशन तकी को पढ़ा है, जिन्होंने अब्दुल हलीम शरर को पढ़ा है, जिन्होंने एहतशाम हुसैन को पढ़ा है, वो सारे उनके लिए ये किस्से नए नहीं हैं। लेकिन इस दौर में इन किस्सों को सुनाने की ज़रूरत दरअसल यही है कि हम जिस दौर में हैं उनमें ये सारी चीज़ों की बातें करना और बार बार बात करना ज़रूरी है कि लोग एक दूसरे के करीब आएँ। और मुझे लगता है जब बहुत ज़ोर ज़ोर से कुछ बातें की जा रही हों, बहुत नफ़रत फैलाने वाली कुछ बातें की जा रही हों, तो बहुत हल्के आहंग में, बहुत नाजुकी के साथ भी और बहुत मोहब्बत की शमा जला देने वाली बातें भी कर लेनी चाहिए। तो वही बातें इस किताब में हैं।